नमस्कार, आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स चैट और मैं हूँ शशांक सिंह। खबर है Suryakumar Yadav से जुड़ी हुई और उनके फन और उनके चिल्ड आउट अंदाज से जुड़ी हुई। Virat kohli ने जैसे ही Suryakumar Yadav ने वो शतक लगाया और उसके बाद जिस तरीके से भारत ने एक बहुत बड़ी जीत दर्ज की, यानी कि चौथी रन्स के लिहाज से सबसे बड़ी जीत, तो उसके बाद Virat kohli ने अपनी insta story में ही कुछ नहीं लिखा, सिर्फ फायर के इमोजीज लगा के और कुछ इमोजीज लगा के Virat kohli ने insta story तुरंत बेसिस पर लगा दी Suryakumar Yadav की। ये वो insta story है जो Virat kohli ने अपनी लगाई और इसके बाद जो <laughs> Suryakumar Yadav की प्रतिक्रिया थी वो देखिए, अब वो डाला तो बीसीसीआई ने, लेकिन मैं आपको वो प्रतिक्रिया उनकी मैं ये दिखा देता हूँ इस तरीके से। ये वो प्रतिक्रिया Suryakumar Yadav की आई और Suryakumar Yadav ने कहा भाव करते हुए कि अरे भाव भाव आ, मतलब बड़े भाई आ, को कहते हैं आ, कि बहुत बहुत शुक्रिया आपका, लेकिन जल्दी ही मिलते हैं। आ, तो आपके साथ तो भाई बहुत विराट के बारे में उन्होंने बहुत सी प्रतिक्रियाएँ दी हैं। लेकिन ये तो हुई Virat kohli की बात। इसके अलावा जो आ, पूरा उन्होंने कमाल किया है वो आप लोगों को देखना जरूरी है और ये उन्होंने कमाल किया था, यानी कि पिछली जो उनकी पारी थी T20I में, जिसके बाद पूरी दुनिया उनकी दीवानी सी हो गई है। और भी बहुत सारी प्रतिक्रियाएँ हैं वो मैं आपको दिखा रहा हूँ, लेकिन ये देखिए इक्यावन गेंदों पर 112 रन और तीसरा शतक था ये उनका T20I में। अगर आप उनका रिकॉर्ड देखेंगे तो वो अपने आप में सारी कहानी बयां कर देता है। 45 मैचों में छियालीस से ज्यादा की औसत, लेकिन स्ट्राइक रेट ये है स्ट्राइकिंग फीचर। 45 मैचों में तिरालीस पारियां ही खेली है, लेकिन तीन शतक और तेरह अर्धशतक लगा दिए हैं। और ये कहा जाता है कि सबसे डिफिकल्ट फॉर्मेट है ये, उसके बावजूद Suryakumar Yadav ये कर रहे हैं। लेकिन ये जो प्रतिक्रियाएँ आई हैं इनका जिक्र कर लेते हैं। को सारे एडजेक्टिव्स लगा दिए हैं लोगों ने। इयन बिशप कह रहे हैं कि अगर तीस में मौका नहीं मिला होता, यानी अगर छह साल पहले मिल गया होता तो क्या SKY इस तरीके से डोमिनेट कर रहे होते। आ, ये उनके आंकड़े देखिए कि पंद्रह, ये जो सबसे ज्यादा man of the match awards लिए हैं T20Is में दस Suryakumar Yadav, यानी नंबर तीन पर आ गए Virat kohli Rohit Sharma के बाद। आ, ये अभिषेक सिंघवी एमपी, उनकी प्रतिक्रिया देख लीजिए कि वो कह रहे हैं कि भैया गोट हैं वो, greatest of all time in T twenty format और धोनी के शूज में फिल इन कर सकते हैं। रुद्र प्रताप सिंह, उन्होंने प्रतिक्रिया दी, उन्होंने कहा कि एक और another extraordinary performance by him. Elizabeth Ammon, उन्होंने कहा है कि Suryakumar Yadav quite good with a cricket bat. इसके अलावा आ, क्या प्रतिक्रियाएँ आई हैं? अनबिलीवेबल, अमांडा वेलिंगटन न्यूजीलैंड की क्रिकेटर हैं, उन्होंने कहा कि batting shot selection from SKY making yet another hundred in T twenty match looks easy.
एक बार SKY जब वेलिंगटन गए गए थे अभी दो महीना पहले तो उन्होंने हाई वेलिंगटन किया था, तो इन्होंने प्रतिक्रिया दे दी थी। लेकिन ये हर्षा भोगले की जो प्रतिक्रिया है ये आपको दर्शाती है कि आखिर किस तरीके से Suryakumar Yadav को देखा जा रहा है। आकाश चोपड़ा भी कह रहे हैं कि भैया ये अपनी ही अलग लीग में है, इनके साथ कोई भी नहीं है, कोई नहीं है टक्कर में, क्यों पड़े हो चक्कर में। स्किल्स, टेक्निक्स एंड जिगर, that is Surya, ये मोहम्मद कैफ का कहना है। और इसके अलावा आप प्रतिक्रियाएं देखते जाइए, कोई भी इसको नॉर्मल इनिंग नहीं कह रहा है, ये पड़ोसी मुल्क वहां से भी जो प्रतिक्रियाएं आ रही हैं वो कहते हैं कि भैया ये क्या कर रहा है खिलाड़ी, what an amazing hundred in only 45 balls. DK कि भैया मैं तो फ्लाइट ले रहा था लेकिन ऐसा लग रहा है कि तुम अलग ही उड़ान भर रहे थे, you flown higher than me today, yet again an astounding knock. ICC ने भी ट्वीट किया, बीसीसीआई ने भी उनके बारे में प्रतिक्रियाएं दी हैं और दिखाया है कि किस तरीके से सात चौके नौ छक्के 219 से ज्यादा की स्ट्राइक रेट। अब ये अकाउंट मुझे नहीं पता कि कौन हैंडल करता है, लेकिन ये कह रहे हैं कि भैया इस जगह पर इस प्लेनेट के बॉलर्स जो हैं वो इस यानी कि अर्थ के जो प्लेनेट के बॉलर्स हैं वो सूर्या के लिए गुड नहीं है। लेकिन ये आंकड़ा बहुत दिलचस्प है, तिरालीस मैचों में 1500 रन इन्होंने पूरे किए हैं, लेकिन स्ट्राइक रेट के लिहाज से सबसे नंबर वन पर है ये, डेढ़ सौ से ज्यादा की स्ट्राइक रेट से किसी ने भी नहीं किए। विनय कुमार तेज गेंदबाज थे, ऑलराउंडर की तरह थे, स्टूपेंडस नॉक उन्होंने कहा है। सुनील यादव अनस्टॉपेबल SKY 360 डिग्री, और हर कोई अब ये तुलना करने लगा है कि भैया 360 डिग्री एबी डिविलियर्स या 360 degree Suryakumar Yadav, Virender Sandhu, sky has no limit, unstoppable. तो ये इस तरीके की प्रतिक्रियाएं और पूरी दुनिया जो है वो दीवानी हो गई है, जैसा कि हमने Virat Kohli का भी देखा और जिसमें जो प्रतिक्रिया आई Suryakumar Yadav की, वो वाकई उसने मेरा तो दिल जीत लिया। आपका क्या कहना है, आपको क्या लगता है कि Suryakumar Yadav वाकई में क्या इस प्लेनेट के बॉलर्स के लिए उनको गेंदबाजी करना कम से कम टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में वो मुमकिन नहीं है, अलग ही लीग में पहुंच चुके हैं। आ, कैसा लगा वीडियो जरूर बताइएगा। आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स चैट, मैं हूं शशांक सिंह, नमस्कार।